दोस्तो वीडियो इस्टार्ट कने से पहले मैं आपको लाइप प्रूप दिखाना चाऊंगा ये दोस्तो दिखे हमारे मॉइल में 5G चल रहा है और ये हमारे पास है आईफोन 15 प्रो मैक्स ठीक है अगर आपके पास कोई दूसरा आईफोन का मॉडल है तब भी इस वीडियो क देख सकते हो सभी मॉइल में सेम ही प्रोसेस रहेगा 5G नेटरुक सेटिंग करने का ठीक है तो इसके लिए फ्रेंट्स अब आपको करना क्या होगा आप अपने मॉइल की सेटिंग को ओपिन कर लिजे मॉइल की सेटिंग ओपिन होने के बाद अब यहां पतिके मॉइल इस पर फ्रेंट्स आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको 5G पर 5G आटो जो लिखा हुआ है इस पर आपको इस तरह से टिक लगाना है अगर इन पर टिक लगा है तो आपको 5G आटो पर लगा सकते हैं या फिर 5G आउन पर भी लगा सकते हैं ठीक है उसके बाद आपको ब बैक आजाने के बाद यहां पर दिखे data mode जो option दिख रहा है इस पर click करेंगे और यहां पर allow mode data on 5G इस पर आप tick लगा दीजे इस पर टिक लगाने के बाद अब आपको बैक आजाना है बैक आजाने के बाद अब एक और काम करना है notification panel open करेंगे और arrow plane mode activate इस mobile में आप कर दीजे इस तरह से उसके बाद आपको हटा देना है उसके बाद अगर आपके area में 5G network होगा तो तूरंथ दोस्तों इसमें 5G चलने लगेगा अगर नहीं चलना है तो आप समझ जाना कि अभी आपके area में 5G network नहीं आया है तो हमारे area में 5G network अभेलबल है तो यहां पतिक तूरंथ इसमें 5G पकड़ लिया है और मैं इसमें काफी दिनों से 5G यूज भी कर रहा हूँ